इन लोगों को समुंदर के अंदर एक कच्वा दिखाई देता है, जिसके पूरे शरीर पर बहुत सारे ट्यूमा हो रखे हैं। आज से पहले कभी भी रेस्क्यू टीम में किसी जानवर पर इतने सारे ट्यूमा नहीं देखे थे। डॉक्टर्स के हिसाब से ये कच्वा बहुत ही दर्द में था और इसके ट्यूमा का साइज देखकर ऐसा लग रहा था कि यह कई सालों से इस दर्द को जेल रहा है। सबसे पहले डॉक्टर्स इसे बेहोश करते हैं और लगबग 8 घंटों तक इसका ओपूरेशन करके ट्यूमा को निकाल देते हैं। ओपूरेशन के बाद कई दिनों तक ये कच्वा इनकी देख रेक में ही रहता है। और फाइनली सही समय आने पर इसे वापस पानी में आजाद कर दिया जाता है।